चलिए तो हम स्टार्ट कर रहें न्यू चैप्टर पिरियोडिसिटी ओफ एलेमेंट्स यह क्लासिफिकेशन ओफ एलेमेंट्स जिसको हम शॉर्ट में यहां पर कहेंगे पिरियोडिक टेबल क्या कहेंगे उसको हम पिरियोडिक टेबल पिरियोडिक टेबल ओके पिरियोडिक टेबल यह पिरियोडिसिटी ओफ एलेमेंट्स यह ट्लासिफिकेशन ओफ एलेमेंट्स इसमें जो स्टार्टिंग दा पाड़ है जो इनिशिल पाड़ है वो है ट्राइड्स जो थेरी आपने पढ़ा है टैंथ में कि तीन तीन element के sets बनाए गए थे उसके बाद जो है कौन सा आया octave theory जिसमें eight elements के set बनाए गए थे चीक है उसके बाद था mandalive periodic table तो mandalive ने जो element से atomic weight के accordingly उसको arrange किया था जिसका mass पहले वो पहले आएगा फिर mass उसके आगे वाला इस तरह उसने arrange किया था उसने भी columns और जो है periods बनाए थे इन सब में कुछ न कुछ न कुछ न कुछ drawbacks थे उसके बाद आया modern periodic table तो हम direct modern periodic table पर आ रहे हैं और यह वाला part आपको just read कर लेना है ठीक है तो वो तना important नहीं है main है यहाँ पर modern periodic table और इसी को आपको दिमाग में बिठाना है इसी से related है सारे properties जिसको हम जो प्रियोडिक trends कहते हैं कि उसमें जो left to right और top to bottom जो जो changes आते हैं वो सब हम पढ़ने वाले इंशाला ठीक है आगे तो हम स्टार्ट कर रहे है modern periodic table से तो यह जो lecture है इसमें हम periodic table learn भी करेंगे basic properties discuss भी करेंगे चोटे चोटे जो प्रॉपर्टिस में यहाँ पर बताऊंगा आपको वह इन डीटेल बाद में भी आने वाले हैं लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा उसका introduction देना भी जरूरी है रिलेशन में उसको समझने के लिए तो सबसे पहले जो modern periodic table था यह modern periodic table का जो credit है सबसे ज्यादा जाता है यह किसको मौसले हैंडरी मौसले तो मौसले जो है एक physicist था यह physics का scientist था तो यह x-ray diffraction पर work कर रहा था एक्स-ray अगर अलग-अलग metals पर एक्स-ray मारा जाए तो उससे क्या होता है तो एक्स-ray पर वह मैटल्स पर जब एक्स-ray मारी जाती है radiation जो अभी हमने structure of Adam में पढ़ा है तो वह radiation deflect होती है वापस टक्रा कर जाती है और कुछ angles बनाती है उन angles को अलग-अलग metals का उसने चेक किया तो उसने देख आ है के sodium metal रहते है तो डिफ्लेक्र्च अलग होता है magnesium रहते है पोटेशिम रहते है तो इस पूर उसे relation देखा के अलग-अलग metals अलग-अलग deflection बता रहे हैं तो उसको order में रखा उसने angle के form में कौन कितना angle change करता है कौन सा metal रखने पर तो उसको एक relation मिला atomic number और angle का atomic number और उस angle को relation मिला कि तो उसने सोचा कि अब हम atomic number के accordingly इसको arrange करेंगे और वो successful रहा उसकी जो theory थी उसका जो concept था उसी के base पर जो modern scientist है उन्होंने periodic table को atomic number के हिसाब से यानि उनके proton number nucleus के अंदर proton होता है पढ़ चुके है proton number के accordingly arrange किया और वो successful रहा लेकिन इत्वाक ऐसा हुआ तो पोलेंट जर्मनी पते हैं आपको तो यह पोलेंट का रहने वाला था जो जर्मनी का पार्ट था पहले पोलेंट ठीक है पोलेंट जर्मनी जो है distribution हुआ वार हुई वार में इसमें भी पार्टिसिपेट किया देखिए यह थे पैट्रियोटिक लोग इसको बोलते साइंटिस होकर उसने वार में पार्टिसिपेट किया उसमें वो शहीद हो गया वेचारा ठीक है लेकिन उसके concept पर modern periodic table बना चलिए तो modern periodic table में total columns है 18 कितने columns है 18 तो हम उसको यहां से लेते हैं one okay उसके बाद आएगा यहां पर second one two उसके बाद यहां पर period number आएंगे horizontal जो rows है उसको periods कहते है one two three मैं one by one उसको आपको बताता हूं यहां पर तो यहां हम इसको थोड़ा सा इस तरह से लेते हैं ताकि हमको यहां पर उसके short cuts भी लिखना है जो आपको learn करना है उके उसके बाद one two three then fourth then fifth then sixth and seventh तो f block जो के bottom of the periodic table में होता है हम उसको अलग से जो है देखेंगे ठीक है ओके तो यहां पर से यह जो part है इसको कहा जाता है s block क्या कहते हैं इसको s block कहते हैं इसको s block element वह भी क्यों मैं बताता हूं अभी आपको यह element को s block क्यों कहा जाता है first or second group first group very short period बोलते इसको क्या बोलते है very short period hydrogen होता है यहां पर उसके बाद आना चाहिए था है helium लेकिन helium की property last वाले column से match होती है noble gas से इसलिए उसको वहां रखा गया है तो first period में two elements है hydrogen helium यहां पर और noble gas में रखेंगे हम helium को तो यह दो है इसलिए इसको क्या कहते है very short period क्या बोलते इसको very short period उसके बाद second period में होता है lithium और beryllium और फिर दर पी ब्लॉक में जाएंगे बोरान से तो वह अभी मैं ड्रॉ करता हूं ठीक है यहां पर sodium magnesium फिर aluminum आता है पी ब्लॉक में मतलब यहां middle में d block elements कोई भी नहीं है वह शुरू होते हैं fourth period से यानि potassium calcium ठीक है अब यहां से यह series शुरू हो जाएंगी fourth period से तो हम आगे बढ़ते हैं इसमें total कितने column है 10 one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten इसके बाद six column पी ब्लॉक में होते हैं ठीक है पी ब्लॉक यह यहां पर कितने इसमें कितने column six one, two, three, four, five, और इसको हम थोड़ा से इदर लेते हैं six ओके चलिए अब जरा ध्यान से देखिए ठीक है अब थोड़ा ध्यान देना यहां पर तो इसको मैं पहले ड्रॉ कर लेता हूं यह ताके बाद में हमको इजी जाएगा यहां से यह उपर दो period है जोके incomplete होते हैं, okay, then sixth period, then sixth period, okay, चलिए, यह s block कहलाते हैं और यह होते हैं D block elements, D block elements, और यह होते हैं, P block elements, यहां पर helium होता है, ठीक है, helium, okay, चलिए, तो F block आएंगे नीचे, वो कैसे मैं आपको बताता हूं आगे, चलिए, अब ध्यान से देखिए, तो यहां पर hydrogen, second period को कहते हैं, second period और third period, दोनों को कहते हैं, incomplete period, क्योंकि यहां D block elements नहीं हैं ना, ठीक है, first वाला क्या है, very short period, ठीक है, दो यह element है, hydrogen, helium, second period, S block के 2 और P block के 6, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, इसके लिए हम short cut यहां पर लेंगे, आसनी से याद रखने के लिए, ली, बे, बक, नो, funny, बकनो पूरा साथ में यहां पर, बकनो, funny, थोड़ा आजीब लग रहा है, याद रखने के लिए अच्छा है, इसके English में भी आते हैं, निमोनिक्स, लेकिन वो इतने टिपिकल दिखे मेरे को, उस उतना learn करने से अच्छा है, तो direct elements सी learn करना, इसलिए मुझे यह हिंदी वाला तोड़ा अच्छा लगा, simple, देखो, simple से देखिया, यह दो, और छे कितने हो गए, आठ, लीवे बकनो फने, easy shortcut, अभी आपको लगते हैं, मैं तो अच्छे से learn कर लूँगा, उसको, कोई problem नहीं है, लिकिन जब आप 30 तक learn करते हो, उसके बाद, stress आना शुरू होता है, shortcut में benefit बहुत ज़्यादा है, इसका example, मैं खुद आपको बताऊंगा, example, solve करते हैं, कैसे फटाक से answer आता है, अगर आपको एक गाना याद है तो, तो इसको डरो मत आप, इसका कोई meaning नहीं है, कोई गाली भी नहीं है, इसका मतलब, तो बिंदास, में तो बोले हैं, आप तेल करते अच्यसे लेकिन जाजीब ब careless के ठोड़ा सा शर्मा शर्मा के पढ़ते हो तो अपने शर्मा वर्मा नहीं करना है यह पर अपने को इसको लां करना है, क्योंकर यह अपने काम की चीजी चीजे ठीक है, ओके यह आप देखो मुझे कैसे का श्टाक से याद के लाद मैं अब मैंने दिल में अलग पढ़ रहा था आप learn करें रटा मारे हुए लेकिन आगी का रटा नहीं मार सकते आप बहुत difficult हो जाता है ठीक है तो ना मगल ना मगल यह अल यहां से लेने का नाम अगल सी पसल सी पसल अर ना मगल सी पसल अर अभी learn हो जाएगा आपको थोड़ा सा ध्यान दीजिया ठीक है आप देखिए यह मैं फटाक से लिखते जा रहा हूं दिल में लेकिन गाना चल रहा है मेरे इसके बात क्या है इसके बात क्या है लेकिन गाना चलते रहता दिल में अब देखो काका इस्टीव क्रामन क्रामन फे को नी फे को है तो फे को नी कुज फे को नी कुज जा गे ए से बरकर है ना अब देखो काका इस्टीव क्रामन फे को नी कुज जा गे ऐसे बरकर है एडिन इलेमेंट्स हो गहै कि ऑपकुछ मुश्किल है िज deleting पिरियेट कर सकते को उला इसको है कुछ को आप लाइसल पिरियुन सुम्ति आपको कंप्लिट पीरिय कर सकते हैं अब यहां कर किसमें tam पोटेशियम इसके बाद को ना आता है रूबिडियम बस यह फॉर्स एक बार आपको आया तो आप अड़ाक से पुरा लिख सकते हैं इसके बाद जो है स्ट्रॉंशियम अब यहां से डी ब्लॉक की नेक्स स्ट्रीज शुरू रही है इसको टैरियम बोलते है वाई साइलेंट टैरियम वाई इडवल्टी रहता है टैरियम ठीक है तो अब मुझे फटाक से कैसे याद है इसका भी बनाए हुआ है रूबी कोई है ने रूबी हाँ हाँ रूबी सर वाई जर नब मो टक्रू रा टक्रू रा टक्रू राट टक्लू नहीं टक्रू रा पड़ आगकर पड़कर इंसान सबते इजे हो जाएगा आपको भी लान हो जाएगा अभी नहीं थोड़ा टाइम लागेगा रिविजिन रिविजिन करेंगे लान हो जाएगा उसके बाद रूबी डियम के बाद सीजियाम सीजियाम बेरियाम अब यहां से ही शुरू हता है लैंटेनाम इसका भी है six period यह भी 18 अब इसमें 18 नहीं अब इसमें रहेंगे 18 प्लस 14 32 क्योंकि लैंटेनाम के अंदर लैंटेनाम अकेला नहीं अंदर और 14 elements बैटे हुए जिनकी property सेम रहती है लैंटेनाम के बाद से उनको यह रखा जाता है क्यों बताओंगा मैं अभी ठीक है तो इसको हम बोलते हैं सबा ला हाफ्ताओं ला हाफ्ताओं री ओसर पुरह एक साथ री ओसर ओस्मियम एंड इरिडियम री ओसर पटाओ पटाओ एजजी टिप डिक नहीं है डिक से टिप बी पोएट पोएट रन ओके इसके बाद यहां पर आए फ्रैंसीम और यहां पर होता है कौन रेडियम तो यह इसके बाद एक्टिनियम आएगा तो इसको हम अलग से देखते हैं क्योंकि न्यूली डिसकरवर्ड एलेमेंट है इसका शॉर्टकट मेरे पास नहीं था ठीक है तो मैं आपको बाद में ध्यान से देखने का अभी हम आ रहे हैं कंसेप्ट की तरफ यह तो है शॉर्टकट लर्न करने के लिए इमेज निकाल लेंगे आपको मिल जाएंगी कोई प्रॉब्लम नहीं अभी इधर देखो लिखो मत ठीक है तो यहां पर मैं यह नेम मिटा देता हूं प्रियोडिक एट नाइन टैन एलेवन च्वेल थार्टीन फॉर्टीन फिफ्टीन सिक्स्टीन सेवंटीन एटीन ग्रोप ओके तो यह प्रॉब्लम नहीं कुछ भी और नम्बरिंग है रोमन नम्बरिंग इसमें कन्फूजन होता है लेकिन यह आपको पता होना जरूरी है कभी कभार इस हृश पर स्कृब को फास्टीस हृश सेुंड ग्रूप को सेटेऻियर रोमन में कि दो घृटीन ग्रूप सेंदक बनाये ग्रूप्स की ना रोटीकल कॉल ने इनको ग्रोप्स कह जाता है इन सब इन सब की व्रोप्र faithful से मोँग होती ज biraz if त्हें उनको ठीक है hug तो यह 18 है तो इसमें A और B ग्रूप बनाए गए है ए ग्रूप में S ब्लॉक और T ब्लॉक को लिया है ठीक है तो अब यहां से चलेगा कैसे सेगेंड थर्ड ए फॉर्थ ए अरे A है भाई A थर्ड ए फॉर्थ ए फिफ्ट ए सिक्स्थ ए सैवन्थ ए और जीरो ग्रूप क्या बोला है जीरो ग्रूप तो फर्स्ट ए सेकंड ए एस ब्लॉक में होता है और थर्ड ए थर्ड ए फॉर्थ ए फिफ्ट ए सिक्स्थ ए सेवन्थ ए और एडिन को नाम दिया हुआ है जीरो यह होते हैं पी ब्लॉक में ओके ठीक है उसके बाद वी ग्रूप को रखा गये डी ब्लॉक के अंदर ठीक है तो यह कैसे कि इसको थोड़ा सा ओड है ज़रा ध्यान से देखो इसमें ग्यारा बारों को पहले दिया है फॉर्स्ट बी सेकेंड बी और उसके बार यहां से थर्ड से आया मैच करने के लिए क्योंकि इनकी वैलेंसी 3 होती है तो उन्होंने ऐसे नंबर सेलेक्ट किया जिस उसकी वैलेंसी मैच हो ठीक है तो यहां पर लिया उन्होंने थर्ड बी बहुत आसा जाना याद रखना ग्यारा बारा को फर्स बी सेकेंड भी फिरी तर से आ जाओ फूर्थ बी फिफ्ट बी सेक्स्ट बी सेवन्थ बोलते इसको उन्ली है सेवन्थ बी और यह तीन जो है एट नाइन टैन इनको एक साथ रख दिया एट ग्रुप बोलते इसको एट ग्रुप यह आप एट बी भी बोल सकते हैं ठीक है तो यह एट ग्रुप में तीन कॉलम आते हैं एक साथ ठीक है उन्होंने मैनेज करने के लिए इस तरह से उसको बनाया लेकिन मॉडर्न नम्रिंग तो सिंपल है वाइन टू एटीन वह जीरो ग्रूप मतलब नोगल जैसे रहते हैं वह किसी से रियक्शन नहीं करते हैं ठीक है नॉर्मल कंडिशन में ठीक है येस नहीं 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 वह थर्ड ए वही है ठीक है नो नो नहीं होना चाहिए इसको पॉस कर एक मिनिट पॉस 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 ओके चलिए तो यहां पर उसने क्या दिया इसको 3rd B, 4th B, 5th B, 6th B, 7th B मतलब यहां से continue हो जा रहा है 1st B, 2nd B, 3rd B, 4th B, 5th B, 6th B, 7th B और यहां से इसको 3rd A, 4th A, 5th A, 6th A और 7th A ओके ठीक है चलो अब हम आगे बढ़ते हैं तो थोड़ा सा short revision कितने columns होते हैं periodic table में 18 और periods कितने होते हैं 7 यह जाकर फिर वापस आते हैं इसलिए period कहते हैं मतलब repeat हो रहा है cycle चल रहा है continue ठीक है उदर गया फिर वापस स्टार्ट किया फिर गया फिर वापस स्टार्ट किया ठीक है तो seven periods यानी horizontal rows और vertical columns मतलब कौन है groups 18 7 चलिए चौटकर तो यह आप बात में लान कर लेंगे इसका problem नहीं है अब जड़ा यह एक छोटा सा intro दे देता हूं मैं आपको s block elements को s block element क्यों कहते हैं because the last and the differentiating electron enters into s orbital इनके जो electrons है वह इंटर होते हैं हम detail में देखें के बाद में इसको अभी शॉट में बता रहा हूं मैं इस ब्लॉक क्यों बोलते हैं जैसे मैं लेता हूं example sodium sodium लेता हूं मैं electronic configuration 1s2 2s2 2p6 कितना हो गया 10 इसका atomic number कितना है 11 मैंने बोला 1 to 30 सब को लानों ना ठीक है तो यह बाद में आता है 3s1 तो इसका last electron का इंटर हुआ एस में अब वो principal quantum number period के हिज़ाब से चेंज होते जाता है 3 मतलब 3rd period principal quantum number period number बताता है याद रखो तो यहां पर यह एस में last electron गया इसलिए इसको का जाता है as block element पी ब्लॉक एलेमेंट को पी ब्लॉक एलेमेंट्स की कहते हैं इसमें से आप कोई भी ले लो फिर डिटेल में देखने वाले वैसे बाद में बोरान atomic number 5 1s2 2s2 2p1 तो लास्ट एलेक्ट्रॉन किदर आप पी में इन सब के लास्ट एलेक्ट्रॉन पी में आते हैं इसलिए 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 पी और्बिटल एलेमेंट्स वैसे डी करेगा वैसे एफ करेगा अब यहां पर आईए एफ ब्लॉक एलेमेंट एक्चुली यह जो आपको एड्रेस दिख रहा है यह जो प्लॉट दिख रहा है आपको इस बाइटीस का प्लॉट दिखा आपको यह हां उसका एड्रेस क्या आई सेख्स पिरियद थर्ड्ड गृप थर्ड्ड गृप बलो है थर्ड एक ग्रूप बलो ठीक है थर्ड गृप जो प्लॉट एक जो आपको आपको एड्रेस उसके बाद और फॉर्टीन एलेमेंट्स आते हैं जो कि सीरियम से स्टार्ट होते हैं लुटेशिम तक समझा को यह आज इस लेंटिनम जैसे शो करते हो प्रॉपरडी इस यह वालों से मैस नहीं होता तो यहां नहीं रख सकते ना तो ऐसे फॉर्टीन एलेमेंट्स यहां रखेंगे तो आप देख सकते उसको नहीं देख सकते ना इसलिए उसको एरो बताकर नीचे स्पेशल नीचे ब्लॉक लिया है उसको एंफ ब्लॉक दे दिया है उसमें दो रहें एक यहां बादिन आप यहां के बादिन है प्रमनेट्स इसे होते हैं जिनकी प्रॉपर्टी इस एक्टिनियम की तरह हैं मतलब उनको यहीं रखना चाहिए एड्रेस 7.3rd group लेकिन उनको आगे नहीं रख सकते हैं लेकिन इतनी चोटी जगा मैं आप 14 elements नहीं बता सकते हैं उसको भी एरो लेकर नीचे अलग से बता गया 14 and 14 28 elements इनको कहा जाता है f block elements क्यों क्योंके लांस electron कि दर इंटर होता है f में अपने और प्रिंसिपल देखे रहें आपको n is equal to 1 2 3 4 5 6 7 में यादे क्या आपको 1 2 3 4 5 यादे क्या आपको तो उसमें दो ऐसे थे principle quantum number जिसमें f introduced हो रहा था समझा आपको समझा आपको हाँ फोर एफ एंड फाइफ तो फोर एफ वाला आता है 6 में फाइफ वाला आता है यह आपर आप बिलिंगे ऐसे कैसे दो number कम कैसे हो गए तो n-2 बिल्के उसको यूज किया जाता है नो प्रॉब्लम आगे आएगा मैं बताओंगा आपको तो इसके नाम से बुलाए जाता है 14 elements को ठीक है तो लेंट नाइट सीरीज एक टीनाइट सीरीज एफ ब्लॉप में आता है हम उसको भी देखेंगे ठीक है यह बात आपको समझ में आ गई है अब यहां पर एक छोटा सा पॉइंट वो यह है प्रियोडिक टेवल में लेफ्ट टू राइट एटॉमिक साइज कम होता है और टॉप टू बॉटम बढ़ता है आप सिंपल लॉजिक से बढ़ा सकते हैं वान मतलब शेल वान है टू मतलब शेल टू है तो शेल बढ़ रहे बता रहा हूं यहां पर जरह आप लोग ध्यान से देखिए मैं इसका इमेज आपको देदोंगा नो प्रॉब्लम ठीक है लेकिन मैं बता रहा हूं यहां पर लेकिन यह एक्चुली कहा पर आएंगा है ब्लॉग एक डी बॉटम और टेवल यह प्रियोडिक टेवल के बॉट दिख रहा है यह नो प्रॉब्लम ठीक है ओके लेंटेन लेंटेन यह एक्टिनियम यह लेंटेनम के बाद के पॉडिन एक्टिनियम के बाद के पॉडिन जो इसी ग्रूप में रहते हैं ठीक है है ओके लाइशाट करते हैं अपना होगया पहले वाले शॉट कर्ट में लेकिन फिर भी यहां इसको यूज किया था ला से पर नद पम समई कि गड़ तब डी हूँ अर हूँ अर तमयबलू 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 लैंटेनम से लू तक लालू यह लालू याद रखने का है समझा आपको तो ला से पर नद पम समई गड़ तब डी हूँ अर तमयबलू अभी एक और आएगा हसना नहीं जादा अस इसको अस्त यूज़ करते हैं बर अस्थपाओ अस्थपाओ नपू अस्थपाओ नपू अस्थपाओ मदनू नहीं मदनू लूर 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 नहीं लूर समझा आपको अस्थपाओ नपू अमकंबकः इस्वाम मदनू लूर यह कल सभी के पास लिखा होना चाहिए इमेज में आपको सेंड कर दूंगा ठीक है तो आज हम इसको यहां स्टॉप करें कल प्रॉपडिस चुरू हो जाएगे इन डीटेल इंशाला ओके स्टॉप कर दो मेडिल बट झासे में